जैशरी महांकाल जैशरी महांकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत स्वागत है और आपका बहुत आबार है आप जो प्यार और सपोर्ट हमारे इस चैनल को प्रदान कर रहे हैं आपका दिल से बहुत धन्यवाद दोस्तों बाबा वर्स पुराना रहस्य में आपके सामने रखने वाला हूँ यह रहस्य क्या है और यह जो है यह बिल्कुल कारगर तरीका है और यह बात शायद आपको किसी ने नहीं बताई होगी और यह बात आज मेरी स्टुडियो में आपको बताने वाला हूँ तो यह जो रहस्य है जिसके अगर आप इसे अपने उपर अमल और फोलो करेंगे, मैं आपसे बादा कर रहा हूँ कि आपके जीवन की जितने तकलीफ, दुख, दरिदरता और आप शगून, जीवन में जो जो कटनाई हैं, परिशानिया हैं, उन सब का आपको खल और निवारन की और आप जाएंगे, जित सब भी मिलेगा, और ये इश्वर की इच्छा से ही मिलेगा, मतलब सही तरीके से ही मिलेगा, ये तरीका जो रहसी में आज आप से बात करने वाला हूँ, वो सही तरीके से मिलेगा, कोई भी गलत तरीका नहीं है, तो हम उस पर बात करें, और वीडियो को थोड़ा सा आगे बढ़ाए उसे पहले मैं आपसे एक चोटा सनी वेदन कर्मा चाहता हूँ कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है प्लीज आप सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के साथ ही कमेंट्स में आप ओम नमस्षिवा लिखें जय शिव शंभू लिखें भूले नात का कोई एक नाम लिखें जो आपको अच्छा लगे और अगर अपनी कुणली का अनलसिस हमसे करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर नमबर चली रहे हैं वाट्सअप पर अपोइन्मेंट लेकर आप हमसे बात कर सकते हैं तो हम मुद्दे पर आते हैं दोस्तो कि जो रहस है जिसको आपको जानना है वो है जब अब इसको यहां से छोड़कर विडियो को मज जाएगा यहां से बारी किसी चीज़ों को समझेगा कि हमारे पुराने रिशी मुनी थे जो हजारों बरस तक कई सालों तक एक मंत्र का जाब करते थे कोई एक मंत्र को कहीं कहीं बार वो जब करते थे और उसकी सिद्धी होने पर उन्हें इश्वर दर्शन देते थे और दर्शन देने के बाद वो इस विश्व के कल्यान के लिए अपनी इच्छा प्रकट करते हैं लेकिन वर्तमान कल्यूग इसमें हमारी एक ओसत आयू सो वर्स मानी गए लेकिन इस आधुनिक दूर में हम सत्तर साली हम ओसत आयू है हमारी तो इस आयू में हम एक कोई मंत्र रख लें चाहे ओम नमस्षिवाई रख लें चाहे आप शिरी कर्म जो हम दो वक्त के गुजर बसर के लिए चीज़े करते हैं वो बेशक आप करते जाए उसके साथ और या तो अपने मोबाइल में उस तरह का मंत्र जब खुद करके रिकोर्ड करके बार बार सुने या खुद मन में उसका उच्छारन चलने दे दोस्तों आप जितनी बा जाएगा तब वो जो जब भेमास से आपके खत्म हो जाएगा फिर नहीं सुरुआत होगी मतलब इसको थोड़ा सा यहां समझने की जरुआते हैं कि वो सिद्द हो जाता आपकी वानी जो है शिद्द हो जाती है आपका मन शान्त रहने लग जाता आपके काम सोता ही बनने ल जाएगा अापके काम साय काम से नहीं से वाएगा छुआ.